नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब लोग? और आज के वीडियो में ठाकुर जी की छठी मनाने के प्रोसेस दिखाऊंगी। तो छठी कब मनाया जाता है, सबसे बड़ी क्वेश्चन। जिस दिन अपने जन्माष्टमी मनाया उस दिन से लेकर छठवें दिन में छठी मनाया जाता है। इस दिन कढ़ी बनाया जाता है, चावल बनाया जाता है। कढ़ी और चावल का भोग इस दिन ज़रूरी लगता है। ठाकुर जी की जिस दिन हम छठी मनाएंगे उस दिन ठाकुर जी के वस्त्र वगैरह आप सारे निकाल के रखें। और हमारे यहाँ पे घी से मालिश होती है, ठीक है। तो आपके यहाँ पे अगर जो भी तेल से, घी से, जिस चीज़ से भी बच्चे का मालिश होता है, देखिए ठाकुर जी हमारा घर का सदस्य होता है, तो आपके घर में बच्चों का छठी जिस तरह से मनाया जाता है, षष्ठी पूजा होता है इस दिन, तो उसी तरह से आपको भी ठाकुर जी की छठी मनानी है। तो हमारे यहाँ पे घी का मालिश होता है, देसी घी घर का बना हुआ गाय का घी से, और उसी से मैं ठाकुर जी की बहुत अच्छी तरह से मालिश कर दूंगी। ठाकुर जी की मालिश करने के टाइम पे ध्यान रखें कि अंगूठा हाथ का नहीं लगनी चाहिए, मेरा कभी-कभी लग जाता है, तो ध्यान रखें क्योंकि अंगूठे में बोलते हैं कि ठाकुर जी को स्पर्श नहीं करवाना करना चाहिए। इसके बाद आप कच्चा गाय का दूध ले लीजिए। अगर गाय का दूध नहीं है तो जो भी आपके पास पैकेट का दूध आता है वो ले सकते हैं। दूध कितना लेना है, सवा लीटर ले सकते हैं, दो लीटर, ढाई लीटर, पाँच लीटर, जितनी बड़ी ठाकुर जी है उस हिसाब से दूध लीजिए। पूरे ठाकुर जी दूध में डूब जाना चाहिए। इसके बाद देखिए कंधे के नीचे इस तरह से आपको उंगली रखनी है, ठीक है। और फिर ठाकुर जी के एक बार डुबकी लगाना है, फिर एकदम जल्दी से ठाकुर जी को दूध से बाहर भी लाना है, दूसरे बार डुबकी लगानी है और इसके बाद तीसरे बार डुबकी लगानी है। तो तीन बार इस तरह से दूध में डुबकी लगानी होती है। यही है छठी का दूध। लोग बोलते हैं ना कि छठी का दूध याद आ जाएगा, तो यही है छठी का दूध, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है कि इस दूध का क्या करना है, तो इसका आप खीर बना सकते हैं, गर्म करके बच्चों को पिला सकते हैं। ये पूरा प्रसाद है, भोग है, इस दूध को आपको ग्रहण करनी है, ठीक। अब ठाकुर जी के हम स्नान कराएंगे तो शुद्ध जल से या गंधोदक स्नान कर सकते हैं। शुद्ध जल में थोड़ी सी चंदन घोल के भी स्नान करवा सकते हैं, ठीक है। अब ठाकुर जी को ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते हुए स्नान कराए। फिर ठाकुर जी को एक टॉवल से अच्छी तरह से अंगपोषण कर दे, पोंछ दे, पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। और फिर मैं ठाकुर जी को हमेशा ही इत्र सेवा देती हूँ। जो भी मेरे वीडियोस के साथ जुड़े हुए हैं उन सभी को पता है कि इत्र सेवा मैं ज़रूर देती हूँ, तो आज क्यों नहीं दूंगी, आज भी ठाकुर जी को मैं इत्र सेवा दूंगी। तो इसी तरह से ठाकुर जी को इत्र से बड़ी अच्छी मालिश करेंगे। और इस दिन छठी के दिन कोई भी कोई कोई नया कपड़ा लाते हैं और कोई कोई जो है ना जो घर में वस्त्र है, अच्छे वाले वस्त्र है तो वो पहनाते हैं। देखिए घर में ना बहुत लोगों का नियम होता है कि छः महीने तक नया वस्त्र नहीं पहनाते हैं। कोई कहीं कहीं जहाँ जब तक नामकरण नहीं होता है तो नया वस्त्र नहीं पहनाते हैं। तो आपके घर में जैसा नियम है उसी हिसाब से आप ठाकुर जी का भी छठी मनाएंगे, ठीक है। छठी आप चाहे तो आपके यहाँ पे अगर सुबह के दिन समय मनाया जाता है तो आप सुबह के समय मनाएं, और अगर शाम के समय मनाया जाता है तो शाम के समय मनाएं। वैसे छठी बारह बजे के बाद ही मनाते हैं, क्योंकि ठाकुर जी आ, क्या होता है, छोटे बच्चे का त्यौहार है ये, और सुबह सुबह बच्चों को उठा के दूध में डुबाना ऐसा नहीं किया जाता है, तो कम से कम बारह बजे के बाद इस त्यौहार को मनाया जाता है। फिर ठाकुर जी के सामने कुछ खिलौने रख दीजिए और देखिए हमारे ठाकुर जी एकदम से तैयार हो गए। कैसे लग रहा है ठाकुर जी देखने में। ठाकुर जी को आप ज़रूर अर्पण करें तुलसी के पत्ते, मंजूरी वगैरह। मंजूरी तो बहुत बहुत पुण्य फलदायी होते हैं। इसके बाद ठाकुर जी को धूप दिखाइए, दिया दिखाइए, पंचोपचार पूजा करें। धूप, दीप, नैवेद्य, पुष्प, गंध आदि इत्यादि भगवान को अर्पण करें, पंचोपचार पूजा करें। इस दिन बहुत लोग ठाकुर जी को झूले में बैठाते हैं, तो आप चाहे तो झूले में बैठा कर भी ठाकुर जी की पूजा इस दिन कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें, जब भी ठाकुर जी को भोग लगाएंगे झूले में मत लगाइए, झूले से नीचे उनको सिंहासन में बैठाइए और फिर भोग लगाइए। झूले में ठाकुर जी भोग लगाने के बाद बैठ सकते हैं। इसके बाद देखिए हम घी का दीपक का आरती कर दिया है और अब ठाकुर जी को भोग देंगे। तो भोग में इस दिन कढ़ी चावल ज़रूर बनाया जाता है, तो आप कढ़ी बनाए, चावल बनाए और ठाकुर जी आओ भोग लगाओ। इस तरह से ठाकुर जी को आह्वान करें कि ठाकुर जी आए और आपका भोग ग्रहण करें। आज से ठाकुर जी जो है ना एकदम से छः दिन की हो गए आज ठाकुर जी, और आज से जो है वो अन्न खाना और बाकी भी जो भी भोग प्रसाद आदि आप बनाएंगे वो आप दे सकते हैं। इसके अलावा आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह, हनी वगैरह दे सकते हैं। जो भी आपको पसंद है ठाकुर जी को भोग लगाना, वो आपके पसंद के सभी भोग और ठाकुर जी के पसंद के सभी भोग इस दिन लगा सकते हैं। छठी के दिन बहुत जगह पे छप्पन भोग भी बनाया जाता है, तो भोग आप कितने भी बना सकते हैं। इस दिन बहुत लोग आते हैं, ठाकुर जी के दर्शन भी करते हैं, छोटे बच्चे के दर्द मुख दिखाई होती है तो फिर बच्चों का ना नज़र लग जाती है। एक शंख में थोड़ी सी जल भरे, ठाकुर जी के सर के ऊपर से तीन बार इस तरह से घुमाए और ठाकुर जी के इस तरह से नज़र उतारा जाता है। शंख का इस जल को किसी भी पौधे में डाल सकते हैं। तो इसी तरह से हमें मनानी है ठाकुर जी की छठी। वीडियो आप लोगों को कैसे लगी ज़रूर बताना। ठाकुर जी की छठी आपको छठवें दिन मनानी है। जिस दिन से जन्माष्टमी मनाया है उस दिन से लेकर के जन्म जिस जिन्होंने भी करवाया है वो छः तारीख को ही मनाया है भगवान का जन्माष्टमी, क्योंकि छः तारीख रात को ही जो रोहिणी नक्षत्र, अष्टमी तिथि इत्यादि सभी हमें मिला था। वीडियो अच्छी लगी तो like, share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखना। राधे राधे, हरे कृष्णा।